Welcome everyone, my name is Mohit, first year MBBS student at JLNMCH। देखो लास्ट वीडियो में देखा था कि कौन कौन से चैप्टर थे जिसको हम करके Physics में बेस्ट स्कोर कर पाए, 120 प्लस स्कोर कर पाए बहुत ही लिमिटेड टाइम के अंदर, ठीक है। तो ये चैप्टर हम लोग डिस्कस किया था। तो अभी बहुत लोग ये कंफ्यूज है क्लास ट्वेल्थ में NCERT करनी चाहिए कि नहीं Physics के अंदर। देखो अगर आपके पास टाइम है तो देख लो इस वीडियो को। NEET 2023 के अंदर जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे मैंने यहाँ पे कुछ लेके आया हूँ। देखो यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट जो था, जो वेव ऑप्टिक्स के अंदर को पढ़ना था, उसमें दो स्टेटमेंट से क्वेश्चन आए थे कि अगर मान लो कि स्क्रीन को हम अवे कर रहे हैं प्लेन ऑफ स्लिट से, तो जो एंगुलर सेपरेशन है ऑफ द फ्रिंज का वो कॉन्स्टेंट रहेगा। फर्स्ट स्टेटमेंट था। सेकंड स्टेटमेंट था कि अगर मोनोक्रोमेटिक सोर्स को हम रिप्लेस कर दें किसी एक monochromatic source of larger wavelength से, तो जो एंगुलर सेपरेशन होगा फ्रिंज का वो डिक्रीज करेगा। तो ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल आपके एग्जाम्पल में 10.4 पे पेज नंबर 366 पे बिल्कुल दोनों स्टेटमेंट दे रखे थे, सेम था। नेक्स्ट देख लो, यहाँ पे जो सिंपल पूछ रहा था कि मैग्नेटिक फ्लक्स के ऊपर क्वेश्चन था कि magnetic flux through any close surface is zero, तो ये आपकी बिल्कुल NCERT में ये बहुत ही कॉमन लाइन है, ये भी दिया हुआ था। ये देख लो NEET 2023 का क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था जो कि अभी बहुत टीचर के नोट्स में नहीं मिलता है रेयरली, ठीक है। ये दे रखा है कि दो कॉम-, किस कंपोनेंट को यूज़ करते हैं ताकि जो भी हमारा रेक्टिफाइड आउटपुट है उसमें एसी रिपल ना हो, उसको रिमूव करने के लिए कौन से कंपोनेंट को यूज़ करते हैं। तो NCERT में बहुत अच्छे से यहाँ पे फिगर में दे रखा था कि यहाँ पे हम कैपेसिटर यूज़ करते हैं, और NCERT की लाइनों में भी दे रखा था कि इंडक्टर और कैपेसिटर यूज़ करते हैं। तो आंसर जो है इसका सेकंड होगा, कैपेसिटर होगा। तो ऐसे सेमीकंडक्टर जो चैप्टर है आप किसी भी टीचर का नोट्स कर लो, उसमें इस टाइप के आपके लाइन नहीं मिल पाएगा, ठीक है। ये देखो NEET 2023 के अंदर ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था कि जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है through the close surface is zero, ठीक है। इसका जो आंसर था ये था कि number of flux line entering the surface must be equal to the number of flux line leaving it. ये same question NCERT EXAMPLER, देखो अब NCERT EXAMPLER एक दूसरी बुक होती है NCERT के मेन बुक के अलावे, जिसमें कि बस हाँ, MCQ और कुछ जो है शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो उसमें भी ये सेम क्वेश्चन बिना किसी इसमें तो ऑप्शन भी चेंज नहीं था, सेम क्वेश्चन जो कि नीट में आया हुआ है वो हमारे NCERT EXAMPLER में दे रखा है उस बिना किसी ऑप्शन चेंज के भी, ठीक है। ये देख लो क्वेश्चंस, आ, ये आया था कि अगर हम किसी भी सोर्स एसी सोर्स को कनेक्ट करें कैपेसिटर से तो due to decrease in the operating frequency, अगर फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करेंगे एसी सोर्स का तो फिर क्या होगा, ठीक है। तो ये सेम क्वेश्चन जो है हमारा NCERT EXAMPLER में ये भी दे रखा था कि अगर हम फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करेंगे तो फिर क्या होगा शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में। तो वही मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपके पास टाइम है, अगर आपने मतलब एटलीस्ट टीचर का लेक्चर देख के और नोट्स बना लिया है, तो अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो तो NCERT EXAMPLER book का कर सकते हो। सॉल्व एग्जाम्पल्स, सॉरी जो भी MCQ दे रखे हैं वो, और जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उसको आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बिल्कुल, और क्लास ट्वेल्थ के मैंने ये मैं बता रहा हूँ क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए, और उनको भी जिनका एटलीस्ट कुछ चैप्टर जो है अच्छे से कंप्लीट हो चुका है क्लास ट्वेल्थ वाले पार्ट का। तो अगर आपका कंप्लीट हो गया है तो MCQ और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन बिल्कुल NCERT EXAMPLER से प्रैक्टिस कर लो, बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। एक और क्वेश्चन देख लो, ये एनएलएम से क्वेश्चन है। क्वेश्चन में ये आया था नीट 2023 के अंदर कि एक फुटबॉल प्लेयर है जो कि साउथवर्ड मूव किया, फिर ईस्टवर्ड मूव किया, फिर वो अपना अपोनेंट की तरफ अवॉइड मूव किया। मतलब ये है कि साउथ वेस्ट ईस्ट मूव कर रहा है, फिर लास्ट में पूछ रहा है कि फोर्स किस डायरेक्शन में लगा है टर्निंग के लिए। ये सेम क्वेश्चन यहाँ पे NCERT EXAMPLER में हॉकी प्लेयर के लिए दे रखा था और किस डायरेक्शन में फोर्स था वो निकालना था। तो वहीं यहाँ पे दे रखा है कि अगर आप NCERT EXAMPLER बुक कर लो तो एक अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। उसी टाइप से यहाँ पे एक सेमीकंडक्टर से क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि दो स्टेटमेंट यहाँ पे दे रखे हैं। पहला जो स्टेटमेंट दे रखा है कि photovoltaic device can convert optical radiation into electricity. ये सेम लाइन आपके जो एप्लीकेशन थे फोटो इलेक्ट्रिक जंक्शन डिवाइस का उसमें दे रखा था। तो वही है कि जैसे आपका सेमीकंडक्टर हो गया, मॉडर्न PHYSICS हो गया, जो भी क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक्स हैं उनमें सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स, NCERT और NCERT EXAMPLER book important है। अगर आपके पास टाइम है तो बिल्कुल कर लो, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा और बहुत अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा। ये देखो, ये री NEET 2023 के क्वेश्चन है, इसमें आपके सेमीकंडक्टर से बहुत अच्छे क्वेश्चन आए थे जो कि चार स्टेटमेंट फ्रेम हुआ था और NCERT मतलब जो सेमीकंडक्टर वाला चैप्टर है उससे चारों स्टेटमेंट फ्रेम हुए थे। तो वही है, कुछ कुछ चैप्टर बहुत अच्छे हैं जैसे semiconductor, modern physics, class eleven, class twelfth में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला पार्ट हो गया, मैग्नेटिज्म वाला पार्ट हो गया, उसमें तुम अच्छे से अगर NCERT और सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स कर लो तो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आ जाएंगे वहाँ पे, ठीक है। तो वही मैं आपको यहाँ पे शो करने के लिए आया था। और फिर thanks lot, मतलब यही था, मतलब मुझे लगा कि आपको फिर से शो कर देने को कि ये आपका बहुत क्रिटिकल टाइम है। अगर आपको कंफ्यूज यहाँ पे रहोगे तो बहुत अच्छा टाइम मिस कर दोगे गलत जगह पे। इसलिए कोशिश करो कि जब भी आपका कोई चैप्टर कंप्लीट हो जाए तो उसके N C E R T at least एक बार देख लो, ठीक है। और सॉल्व्ड एग्जाम्पल जो भी NCERT में दे रखा है उसको देख लो। और NCERT EXAMPLER बुक अगर नहीं है तो उसका पीडीएफ भी मैंने अपलोड कर रखा है अपने telegram channel पे, तो नीचे उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से उसको भी देख लो, ठीक है। और हाँ, आज रात को 9 बजे हमारा unacademy पर लास्ट क्लास है, बिल्कुल आज ज्वाइन कर लेना। अच्छे से बात करेंगे कि बिल्कुल आप नेक्स्ट 4 मंथ आप कैसे अच्छे से एक डायरेक्शन में प्रिपरेशन कर पाओ। आज लास्ट क्लास है, इसके बाद हमारा अभी unacademy क्लास नहीं होगा, तो बिल्कुल नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना और हम अच्छे से बात करेंगे प्रॉपर, ठीक है। उसके बाद से प्रॉपर आप 4 महीने अच्छे से पढ़ पाओगे, ठीक है। तो बस इतना ही बताना था कि NCERT को हल्के मत लो। अगर आपके पास टाइम है तो जेईई मेंस के क्वेश्चंस इन सब के मतलब क्वेश्चन बनाने से अच्छा है कि NCERT पे ही थोड़ा ध्यान दो तो बहुत अच्छा हो जाएगा। सो बस thanks a lot.